पिछले कुछ दिनों से आप लगातार जो हैं बार के रिलेटेड खबरें सुनते आ रहे हैं कि बार और तमाम रेस्टोरेंट या होटल्स जो हैं उनको फ़िलहाल बंद कर दिया गया है। आखिर कारण क्या है कि बार को बंद किया गया है? ऐसी, ऐसे कौन से वो दस्तावेज हैं जो इस समय एक्साइज विभाग बार होल्डर से मांग रहा है? दैनिक जागरण के मुताबिक लगभग 21 ऐसे दस्तावेज हैं जिनको एक्साइज विभाग ने मांगा है। अब वो 21 दस्तावेज कौन से हैं, उसमें से कुछ हमने आपके सामने जो है आपके लिए प्रकाशित करेंगे और उम्मीद करता हूं कि आप अगर बार लाइसेंस होल्डर हैं या फिर नया बार खोलना चाहते हैं या फिर आपके पास बार है तो आपको ये 21 Formalities जो हैं वो पूरी करनी होंगी। उन 21 में से कुछ हमने आपके लिए नोटिफाई की गई हैं। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहली जो फॉर्मेलिटी आपको देनी है वो है एक्साइज क्लियरेंस सर्टिफिकेट, यानी कि आपको एक्साइज विभाग जो है वो एक क्लियरेंस सर्टिफिकेट देगा। उसके बाद आप जो है बार लाइसेंस खोल, बार लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं या बार अपना खोल सकते हैं। साथ में दूसरे नंबर पे आते हैं, मेडिकल सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड करवाना होगा कि आप सही हैं, तंदुरुस्त हैं और आप काम कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपके पास अगर बार लाइसेंस पहले से है, अगर बार लाइसेंस आपके पास पहले से है और आपका कोई और यानी कि दूसरा बार भी है, यानी कि आप एक बार के ऑनर हैं, एक बार का लाइसेंस आपके पास है, उसके साथ ही साथ अगर आपका कोई दूसरा बार भी खुला है तो उसकी जानकारी भी आपको विभाग को देनी होगी। आगे बढ़ते हैं, एक लाख रुपए की आपको गारंटी देनी होगी बैंक को। ध्यान से सुनिएगा, एक बार फिर से मैं बता रहा हूं कि एक लाख रुपए की गारंटी जो है वो आपको बैंक को देनी होगी। इसके बाद जमीन संबंधित जो जानकारी है, दस्तावेज जो हैं वो आपको विभाग को देने होंगे, डिपार्टमेंट के साथ साझा करने होंगे कि आपके पास कितनी ज़मीन है, कितनी ज़मीन में कितने ज़मीन में आपका वो बार जो है वो खुला है, क्या वो ज़मीन आपकी है या फिर किसी और की है, यानी कि कुल मिलाकर ज़मीन संबंधित जितने भी दस्तावेज हैं वो आपको विभाग को देने होंगे। इसके साथ ही साथ डिपार्टमेंट आपको एक क्लियरेंस देगा, जो क्लियरेंस तब मिलेगा जब प्रॉपर गाइडलाइन के मुताबिक जो है आप काम करेंगे, यानी कि जो भी विभाग द्वारा गाइडलाइंस दी जाएंगी उन गाइडलाइंस को अगर आप प्रॉपर तरीके से फॉलो करते हैं, आपको वो गाइडलाइन जो है वो मान्य है, तो ही आपको क्लियरेंस जो है वो विभाग देगा। इसके बाद आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी वो आपको प्रोवाइड करना होगा। यानी कि आपका चरित्र कैसा है, इसकी जानकारी जो है वो भी आपको विभाग को देनी होगी। कैरेक्टर सर्टिफिकेट दो जगह से बनेगा, एक तहसीलदार बना के देगा, दूसरा जो है वो आपके नज़दीकी पुलिस स्टेशन से आपको बनाकर दिया जाएगा। यानी कि अब तो ये भी देखा जा रहा है कि इन जो बार लाइसेंस होल्डर हैं इनका कैरेक्टर कैसा है, इसलिए एक जो ये ऑप्शन यहाँ पर रखा गया है, जो 21 ऑप्शनों में से एक और ऑप्शन कैरेक्टर सर्टिफिकेट का है। इसके बाद अगर आपके पास एक बार का लाइसेंस है और उसके साथ साथ आप किसी और वाइन शॉप के ऑनर हैं, ये भी जानकारी आपको जो है अब विभाग को देनी होगी। आसान भाषा में अगर मैं कहूं तो अगर आपके पास एक बार लाइसेंस है और दूसरा कहीं पर भी आपकी दूसरी शराब की दुकान है या फिर एक से ज्यादा आपकी वाइन शॉप्स हैं, तो उसकी तमाम जानकारी जो है वो आपको विभाग को देनी पड़ेगी। इसके बाद आपको पैन कार्ड जो है वो भी विभाग को देना होगा, अपना पैन कार्ड, आधार कार्ड आपको देना होगा। उसके बाद डोमिसाइल जो है, क्योंकि देखिए दो हज़ार पाँच अगस्त 2019 के बाद Jammu Kashmir को केंद्र शासित प्रदेश जो है वो बना दिया गया है और उसके बाद ज़मीन को लेकर काफ़ी यहाँ पर धरने प्रदर्शन हुए कि हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाए, हमारी नौकरीज को, जॉब्स को प्रोटेक्ट किया जाए और इसको मद्देनज़र रखते हुए केंद्र शासित प्रदेश के लिए डोमिसाइल जो है वो कंपलसरी कर दिया गया। तो वही डोमिसाइल जो है अब विभाग मांग रहा है कि आप अपना डोमिसाइल जो है वो हमारे साथ साझा करें। इसके बाद आपको जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से भी एनओसी लेना होगा। ये एक अहम कदम है क्योंकि इससे पहले कि अगर मैं बात करूं तो वाइन शॉप पर भी काफ़ी बवाल हुआ था और वाइन शॉप के कुछ नियम कानून होते हैं, यानी कि जहां पर भी वाइन शॉप खुलता है तो उसके 100 मीटर के आसपास ना ही स्कूल होना चाहिए, ना ही मंदिर होना चाहिए, गुरुद्वारा होना चाहिए और ना ही चर्च या फिर शमशान घाट या कब्रिस्तान, यानी कि कोई भी धार्मिक स्थल नहीं होना चाहिए या फिर कोई एजुकेशन सेक्टर या फिर हॉस्पिटल नहीं होना चाहिए। तो सेम ऐसा ही जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन उसका एनओसी देता है और बार लाइसेंस होल्डर्स के लिए भी एक अनिवार्य कर दिया गया है कि अगर आपको बार का लाइसेंस चाहिए तो आपको जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन से एनओसी लाना होगा। इसके बाद आपको न्यायाधीश, उनका भी एक एनओसी चाहिए, यानी कि न्यायाधीश अगर आपको एनओसी देते हैं तो उसके बाद आपको बार लाइसेंस के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कुछ, ये 14 ऐसी गाइडलाइन थी जो विभाग द्वारा दी गई हैं, जो पूरा करना है ये दस्तावेज, यानी कि ऐसी Formalities 21 में से मैंने 14 आपके लिए चिन्हित की थी और ये 14 की 14 मैंने आपके साथ साझा की हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जो हैं, क्या-क्या Formalities जो हैं वो आप लोगों को, अगर आप सोच रहे हैं कि आप बार लाइसेंस लेना चाहते हैं या फिर आपके पास पहले से लाइसेंस है। और सबसे अहम बात यह है कि 1 सितंबर से सभी बार ऑनर्स को, बार लाइसेंस होल्डर्स को अपना लाइसेंस जो है वो रिन्यू करना है। हालांकि इसके लिए वो कोर्ट का दरवाज़ा भी खटखटाया, लेकिन कोर्ट ने कोई राहत नहीं दी है। ये तमाम जानकारी जो है वो दैनिक जागरण के हवाले से है जो हमने आप तक पहुंचाई है। उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आप लोगों के लिए लाभदायक साबित होगी। अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर रखिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप लोग देखते रहिए अर्ली पोस्ट। कैमरामैन गगन के साथ देव ठाकुर, जम्मू।